गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सब हमारी हिंदी पाठ्य पुस्तक व्याकरण के पाठ संज्ञा का अध्ययन करेंगे। संज्ञा की परिभाषा, संज्ञा के भेद व उनकी परिभाषाओं का विस्तार से अध्ययन करेंगे। संज्ञा किसी व्यक्ति, प्राणी, स्थान और भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। अर्थात किसी भी व्यक्ति का नाम हो, जैसे आपका नाम हो, मेरा नाम हो, किसी स्थान का नाम हो, किसी भी शहर, ग्राम, मोहल्ले का नाम हो, किसी वस्तु जैसे दूध, रेलगाड़ी आदि के नाम को ही संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं। पहला है व्यक्तिवाचक, दूसरा है जातिवाचक और तीसरा है भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा से किसी व्यक्ति, विशेष स्थान और वस्तु का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण है विशाखा, जयपुर, हिमालय, गंगा आदि। अर्थात व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति का नाम हो, किसी पर्वत का नाम हो, जैसे हिमालय, कैलाश, अरावली आदि, या किसी भी नदी का नाम हो, जैसे गंगा, यमुना, बनास आदि, ये सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा कहलाते हैं। जातिवाचक संज्ञा। जिस संज्ञा पद से किसी प्राणी, वस्तु यानी आदि की जाति का बोध होता है, उसे जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे मनुष्य, चिड़िया, फल, सुनार आदि। यहाँ मनुष्य शब्द मनुष्य जाति के लिए प्रयोग हुआ है, यानी कि यहाँ हमें पुरुष या स्त्री का नाम लेने की आवश्यकता नहीं है। मनुष्य शब्द का प्रयोग करने पर उसमें सभी आ जाते हैं। इसी प्रकार हमने कहा घोड़ा तेज दौड़ता है।
पर्वत ऊँचे होते हैं। यहाँ पर घोड़ा व पर्वत शब्द अपनी संपूर्ण जाति का बोध कराते हैं। यहाँ हमें सभी पर्वतों का नाम लेने की आवश्यकता नहीं है। अतः जातिवाचक संज्ञा किसे कहते हैं? अब हम आगे पढ़ेंगे भाववाचक संज्ञा। जिन संज्ञा पदों से पदार्थों के धर्म, गुण, दोष, अवस्था आदि का बोध होता है, उन्हें भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे सुंदरता, बुढ़ापा, ईमानदारी, लड़कपन, बचपन आदि। गुण गुण ईमानदारी, सच्चाई, दोष, बेईमानी, अवस्था, बुढ़ापा और बचपन। अर्थात जब हम किसी के गुण जैसे राम ईमानदार है या मोहन बेईमान है, यहाँ तो हमें उक्त वाक्यों से राम व मोहन के गुण व दोष के बारे में पता चलता है। इसी प्रकार सुंदरता, बुढ़ापा, जवानी आदि भाववाचक संज्ञा है। तो प्यारे बच्चों, हमने आज क्या सीखा? हमने सीखा कि संज्ञा किसे कहते हैं, संज्ञा के भेद कितने होते हैं आदि। धन्यवाद।